दिखो यह मेरी सोलमेंट ने भेजा है मैंने वह मेरे लिए कुछ और मैं उसके लिए कुछ हम एक दूसरे के लिए भेशते रहते हैं तो इसने इस बार भेजा है फ्लैक सीट्स यह जो है जिसको हम माराठी में जवस बोलते हैं और पमकिन सीट्स, सनफ्लावर सीट्स, और ये है वाटरमेलोन सीट्स, और ये है चिया सीट्स, ये सब मिला कर खाने से एनरजी बनी रहती है, थोड़ा-थोड़ा लेती है, मैं कल ही आया है ये, और थैंक्स टो हर, मैंने उसको बोला कि ये जो है आनलाइन बड़ा महंगा है तो यह तो दुकान में भी मिल जाता है किराना शॉप में तो तुम प्लीज मत भेचो तो उसने मुझे बोला कि दुकान में मिलता है लेकर कोन आता है तुम अगर लेकर खाती तो मुझे जरुरत नहीं पढ़ती कि यह भेजने की तो मैं अब यह खुद खरीद के खाऊंगी क्योंकि ओनलाइन मेहंगा है शायद तो मैं उसको तकलीफ नहीं देना चाहती क्योंकि उसको पता है अगर मैं नहीं खाऊंगी तो वह ओनलाइन भेच देगी तो मेरी जो soulmate है जो कि female body में है देखो कितना प्यार करते है soulmate मुझे याद है मेरा karmic मिड़नाइट को एक बार मुझे भूख लगे थी और मेरी karmic को मैंने बोला कि देखो मुझे भूख लगी और मुझे जबर्दस भूख लगती थी मतलब मैं खाने में इतनी माहिर थी सारी दुनिया परेशान थी तो अभी भी लगती है भूख कभी बहुत ही खाती हूँ जया मतलब मेरे जो है लो बैटरी रहती हमेशा कुछ नो कुछ डालना पड़ता है उसमें बले हजम हो ना हो बट उसमें डालना पड़ता है तो उसने मुझे बला उसाइड वाली रूम में गुशे से जाके खा लो तो मैंने तो बिल्कुल नहीं खाया उल्टा दूसरे दिन जो है खाना खाते समय वो भी वो अपनी मा को बोलने लगा कि देखो इसको ना कभी भी भ भूक लगती है क्या वो भी खाना खाने के बाद तो इतने घटिया होते है कार में क्यार सिरिसली गंदे वाले घटिया और सोलमेट देखो जिसको ना भी बोलो तो भी अपके लिए वो क्यार भेशता है तो आप भी ये सीट्स खाओ ये सच मुच एनरजेटिक है कुछ रॉ अपके पेट में जा रहा है और मैं देखोंगी अगर ये फादर के लिए भी ठीक होगा क्योंकि ए ओउल बेज होते है तो अगर ये भी ठीक होगा तो मैं उनको भी दूंगी और मैं हमेशा आपलाउंगी भरके रखोंगी नहीं तो मेरे सोलमेट बेचारी खर्चे करेगी तो thanks to soulmate और thanks to God कि जिसने इतनी प्यार करने वाली soulmate मुझे दी जो मुझे इतना प्यार करती है ओके दोस्तों तो आप भी ट्राय करना ये seeds को